हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अगर आप बीएससी कर रहे हैं, बीटेक कर रहे हैं या किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जहां पर हायर मैथमेटिक्स पूछा जाता है, हमारा चैनल आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। सो आज मैं आपके सामने पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन पे जो कंसेप्ट है homogeneous function का, जिस पे बेस्ड कभी-कभी क्वेश्चन बन जाते हैं और यहाँ पे यूलर्स थ्योरम होती है जो कि homogeneous function के लिए होती है, तो वो भी बताने की कोशिश करूंगा और उस पर बेस्ड हम कुछ क्वेश्चंस करने की कोशिश करेंगे। तो सुन शुरू करते हैं। सुनिए, यहाँ पे हमारे पास अगर कोई भी फंक्शन इस टाइप का लिखा हुआ है, अल्टीमेटली हमारे पास जो डिग्री है वो सेम होनी चाहिए। जैसे यहाँ पे एन डिग्री है, आप बोलोगे सर यहाँ पे एन माइनस वन पर यहाँ पे वाई पावर है तो उसकी एन डिग्री हो जाएगी टोटल। इस तरह से हमारे पास कोई फंक्शन लिखा हुआ है तो ये हमारे पास एक तरह का homogeneous function कहलाता है। बट स्टूडेंट यहाँ पे मैं आपके सामने एक छोटा सा कंसेप्ट और बताना चाह रहा हूँ कि जब भी हम यहाँ पे homogeneous function की बात करेंगे वो डिग्री एन का होता है। आपके मन में सवाल उठेगा कि सर डिग्री एन का homogeneous function का मतलब क्या हुआ। तो जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लेता हूं कि मान लीजिए हमारे पास एक फंक्शन लिखा हुआ है जो कि इस टाइप का लिखा हुआ है x square plus y square upon x square minus y square. तो ये हमारे पास एक जीरो डिग्री का homogeneous function है क्योंकि ऊपर भी डिग्री सेम है नीचे भी डिग्री सेम है। अगर मैं आपके सामने फंक्शन यहां पे ये लिख लूं कि f x y is equal to ये आ रहा है हमारे पास x cube plus y cube divided by x minus y, तो सुन ऊपर की डिग्री थ्री है नीचे की डिग्री वन है, तो यार ये टू डिग्री का होमोजीनियस होगा क्योंकि जो डिफरेंस है वो हमारे पास टू है। आपके मन में सवाल उठेगा सर लिखते कैसे है, लिख के बता दो आप। तो यार यहाँ पे हम लिखते कैसे, सुनिए यहाँ पे ऊपर से हम एक्स क्यूब कॉमन निकालेंगे। क्या निकालेंगे भैया? एक्स क्यूब कॉमन निकालेंगे। तो सुनिए एक्स क्यूब कॉमन निकाला तो ये हमारे पास हो जाएगा वाई बाय एक्स का क्यूब, एंड सुन यहां से हम x common निकालेंगे तो ये आएगा one minus y by x. सुन ये जो होता है ये function of y by x आता है और यहां पे इसको कैंसिल करेंगे तो ये आएगा x square function of y by x. तो सुन ये हमारे पास होता है टू डिग्री का homogeneous function. तो हमारे पास यूलर थ्योरम क्या बोलती है उसका मैं आपको प्रूफ बताता हूं। सुन अगर हमारे पास कोई भी फंक्शन ऐसा दे रखा है x power n f y by x, तो यहां पे हमारे पास x del u by del x plus y del u by del y की जो वैल्यू होती है वो एन डॉट यू के बराबर होती है। आपके मन में सवाल उठेगा सर यार कैसे आता है ये बताओ, तो मैं आपके सामने इसको प्रूव करके बताता हूं। सुनो हम ये लेके चलेंगे, मैं इसको डिफरेंशिएट करता हूं विथ रेस्पेक्ट टू एक्स। तो बेटा जब एक्स के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, एक्स यहां भी आ रहा है एक्स यहां भी आ रहा है, तो सबसे पहले हम इसका करेंगे तो n x power n minus one, बेटा ये f y by x as it is रहेगा। फिर हम x power n को छोड़ता हूं इसका करेंगे तो f dash y by x, और हम x के रेस्पेक्ट कर रहे हैं तो बेटा ये आएगा माइनस का y by x square. अब मैं क्या करता हूं इसको x से मल्टीप्लाई कर लेता हूं क्योंकि हमें x del u by del x, बेटा जब x से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां पे आएगा ये x power n F y by x है ना बेटा, x से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हमारे पास n माइनस वन है तो ये x पावर n हो जाएगा ना, ये y बाय एक्स है। सुन यहाँ पे भी हम x से मल्टीप्लाई करेंगे तो चूंकि हमारे पास नीचे x स्क्वायर है तो ये कैंसिल होकर x हो जाएगा। सुन यहाँ पे हमारे पास माइनस आ रहा तो यहाँ पे नीचे तो एक x बचा और ऊपर y है, और ये जो x है देखो एक x से मल्टीप्लाई किया तो ये x कैंसिल हो गया और एक x बचा और इस x से माइनस करेंगे तो सुनिए आएगा x power n minus one y f dash y by x हो जाएगा। सुनिए हमारे पास यहाँ पे इसकी वैल्यू आएगी। नाउ जो हमारे पास फंक्शन दे रखा है इसको हम किसके रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट करेंगे, सुन y के रेस्पेक्ट में करेंगे। तो यार ये आएगा हमारे पास del u by del y, चूंकि x पावर n तो हमारे पास कांस्टेंट है बेटा, सिर्फ इसका होगा f dash y by x और y बाय एक्स का हो जाएगा वन बाय एक्स। नाउ इसको मैं y से मल्टीप्लाई कर लेता हूं तो y del u by del y is equal to, जब y से करेंगे तो सुनिए आप x इसको कैंसिल हुआ तो ये आएगा y power x minus one f dash y by x हो जाएगा। सुन हमारे पास यहाँ पे जो रिजल्ट रह गया, एक तो हमारे पास ये रह गया है ना, अगर आप देखेंगे तो सुन ये हमारे पास यहाँ पे वैल्यू रह गई और एक हमारे पास ये रह गई बेटा, इन दोनों को हम ऐड कर लेते हैं। जब इसको हम ऐड करेंगे तो x del u by del x plus y del u by del y करेंगे तो बेटा ये टर्म से ये टर्म हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, कैंसिल हो जाएगी। देखो ये माइनस क्या आ रही है, प्लस क्या आ रही है, तो बेटा हमारे पास सिर्फ बचेगा ये that is n into x power n f y by x. So ये जो हमारे पास देखो ये जो फंक्शन हमारे पास अगर आप देख रहे हैं ये वाला, तो बेटा ये हमारे पास u के बराबर है तो इसको मैं लिख सकता हूँ u, तो ये आएगा n डॉट u। तो यार यही हमारे पास यहाँ पे क्या होता है स्टूडेंट, यूलर थ्योरम होती है। मैं आपके सामने एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए हमारे पास एक फंक्शन दे रखा है u is equal to x cube minus y cube upon x square plus y square, और कोई आपसे बोले कि x del u by del x plus y del u by del y की वैल्यू किसके बराबर होगी, तो सुनिए यहाँ पे आएगा n इंटू यू। एन हमारे पास होती है डिग्री ऑफ दिस फंक्शन, तो सुन यहाँ पे हमारे पास ऊपर थ्री डिग्री नीचे टू डिग्री है तो इसका जो डिफरेंस आएगा वो वन आएगा, या फिर ऐसा लिख लीजिए सुन यहाँ पे ऊपर की डिग्री माइनस नीचे की डिग्री इंटू you, that इसको माइनस करेंगे तो वन डॉट यू आंसर आएगा और यू की वैल्यू हमारे पास ये है, तो सुन x cube minus y cube upon x square plus y square, सुन ये हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगी, इसकी वैल्यू आ जाएगी। तो इस तरह से हम यहाँ पे इस थ्योरम को अप्लाई कर सकते हैं। सुन कुछ और एग्जाम्पल देने की कोशिश करता हूँ, जैसे हमारे पास ये क्वेश्चन रखा है कि आपको प्रूव करना है कि u is equal to x cube plus y cube upon three x plus four y, तो आपसे पूछा रहा है कि x del u by del x plus y del u by del y is equal to two u हो जाएगा। तो भैया मैंने आपको बताया था हमारे पास क्या होगा, सुन x del u by del x है ना plus y del u by del y, तो सुनिए हमारे पास homogeneous function है तो ऊपर की डिग्री माइनस नीचे की डिग्री वन आ रही है इंटू यू हो जाएगा बेटा टू यू हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, इसका आंसर आएगा। तो इस तरह से हम बहुत इजीली यहाँ पे इसको प्रूव कर सकते हैं। सुनो हमारे पास कुछ क्वेश्चन ऐसे भी आते हैं जैसे यहाँ पे हमारे पास ये रखा है कि log u is equal to X cube plus y cube upon three x plus four y. तो आपको प्रूव करना है कि यार ये हमारे पास इसके बराबर होगा। तो सुन जब भी ऐसा प्रश्न आए तो हम क्या करेंगे, let log u is equal to z मान लेंगे। सुन जो भी यो log u है इसको आप z मान लेंगे। जब z मानेंगे तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा सुन z is equal to x cube plus y cube upon three x plus four y. बेटा यहाँ पे यूलर थ्योरम लगाएंगे तो x del z by del x plus y del z by del y, बेटा क्या आएगा ऊपर की पावर माइनस नीचे की पावर इंटू z आ जाएगा, क्योंकि z के लिए लग रही है। जहां पर भी z है वहां पे हम log u पुट कर देते हैं ना। सुनिए आएगा हमारे पास x del by del x log u plus y del by del y of log u is equal to सुन टू log u हो जाएगा। बेटा इसका डेरिवेटिव करेंगे तो log u का होता है वन अपॉन u, तो ये आएगा x by u del u by del x plus y by u del u by del y, है ना, क्योंकि log u का वन अपॉन u होगा। एंड सुन ये हमारे पास टू log u आ जाएगा। बेटा ये जो u है इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये आएगा x del u by del x plus y del u by del y is equal to two u log u हमारे पास आ जाएगा। और यही हमें यहाँ पे क्या करना था भैया, प्रूव करना था। इसी प्रकार से हम नेक्स्ट क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। <clears throat> सुन हमारे पास ये क्वेश्चन रखा तो सुन थ्री हमारे पास वेरिएबल है तो भी हमारे पास कंसेप्ट यही होता है, यहाँ पे भी यही होने वाला है। सुन यहाँ पे जब हम बात करेंगे तो यहाँ पे क्या करेंगे, let sine u is equal to p मान लेंगे तो हमारे पास यहाँ पे आ जाएगा सुन p is equal to this, है ना, हमारे पास क्या आएगा सुन p is equal to x plus y plus z is equal to x power eight y power eight and z power eight हो जाएगा। तो सुन x del p by del x plus y del p by del y plus z del p by del z is equal to ऊपर की डिग्री माइनस नीचे की डिग्री इंटू पी हो जाएगा। इसमें जहां पर भी पी वापस साइन you रख दीजिए तो ये आएगा x हमारे पास होगा del sine u into del x plus y del by del y of sine u हो जाएगा plus z del by del z of sine u हो जाएगा और सुनिए होगा माइनस का सेवन साइन यू. इसमें साइन यू का डेरिवेटिव करेंगे तो यार ये हमारे पास कॉस यू आ जाएगा, तो x cos u del u by del x plus y cos u del u by del y plus z cos u del u by del z is equal to सुनिए आएगा माइनस का सेवन साइन यू. इसमें हमारे पास जो ये कॉस यू है इसको कॉमन निकालेंगे और उसको डिवाइड कर देंगे तो यार ये आएगा हमारे पास x del u by del x plus y del u by del y plus z del u by del z is equal to minus का seven sine u upon cos u हो जाएगा। और बेटा sine u upon cos u की जो वैल्यू होती है वो टेन यू होती है, तो इसकी जो वैल्यू आएगी वो माइनस का टेन यू हो जाएगी। तो इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे प्रूव कर सकता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी हमारे पास इसी प्रकार का क्वेश्चन है। सो हम क्या करेंगे यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये साइन इनवर्स देगा तो साइन इनवर्स को पहले इधर लेंगे तो बेटा ये आएगा sine u is equal to x plus y upon root x plus root y, let sine u is equal to p मान लीजिए, है ना, और तो हमारे पास यहाँ पे हो जाएगा p is equal to x plus y root x plus root y हो जाएगा। नाउ सुनो हमारे पास क्या आएगा x del p by del x plus y Del p by del y is equal to ऊपर की पावर माइनस नीचे की पावर इंटू पी हो जाएगा। इसमें पी की जगह वापस साइन यू रख दीजिए तो x del by del x sine u plus y del by del y of sine u is equal to हमारे पास ये आएगा one by two sine u हो जाएगा। सुन साइन यू का डेरिवेटिव करिए तो ये आएगा x cos u del u by del x plus y cos u del u by del y is equal to ये आ जाएगा one by two sine u हो जाएगा। बेटा कॉस यू कॉमन निकाल के डिवाइड कर दीजिए तो x del u by del x plus y del u by del y is equal to one by two, इसमें ये हमारे पास क्या आएगा sine u upon cos u tan u हो जाएगा। तो इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारे पास दे रखा है u is equal to x cube y cube z cube upon x cube plus y cube plus z cube plus log x y plus y z plus z x upon x square plus y square plus z square. तो इसमें क्या करेंगे यहाँ पे u is equal to हम ले लेंगे इसको p प्लस q, राइट। मैं इसको ऐसा ले लेता हूँ। इसमें p के लिए हम देखते हैं यहाँ पे अगर हम देखें इसमें तो जो p फंक्शन आ रहा है वो हमारे पास कैसा आ रहा है, तो p इज इक्वल टू हमारे पास यहाँ आ रहा है सुन x cube y cube z cube divided by हमारे पास क्या आएगा सुन ये आएगा x cube plus y cube plus z cube आ जाएगा। हम क्या करते हैं सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी जो वैल्यू निकालनी है हमें ये निकालना है कि x del u by del x plus y del u by del y plus z del u by del z निकालना है, है ना। तो हम इसको निकालेंगे, पहले हम इसको निपट लेते हैं। तो सुन यहाँ पे जब आप थ्योरम लगाएंगे तो हमारे पास थ्योरम क्या बनती है सुन एक्स डेल पी बाय, सुन हमारे पास थ्योरम क्या लगती है x del p by del x plus y del p by del y plus z हमारे पास del p by del z आ रहा। तो सुन यहाँ पे हमारे पास ऊपर नाइन डिग्री आ रहा, नीचे थ्री डिग्री आ रहा, तो बेटा nine minus three into p हो जाएगा। तो हम देखेंगे तो यार ये आएगा x del p by del x plus y del p by del y plus z del p by del z is equal to six p आ जाएगा। नाउ अब हम क्या करते हैं सुन यहाँ पे हमारे पास इसकी वैल्यू लेते हैं, नेक्स्ट लेते हैं सुन, तो नेक्स्ट हम क्यू ले लेते हैं। तो क्यू इज इक्वल टू हमारे पास हो रहा है सुन log x y plus y z plus z x upon x square plus y square plus z square. सुन ये आ रहा है। हम क्या करेंगे सुन लॉग को इधर लेके आते हैं तो यार ये हमारे पास क्या आएगा ई की पावर क्यू हो जाएगा। तो यार ये हो जाएगा हमारे पास ई की power q is equal to x y plus y z plus z x upon x square plus y square plus z. सुन ये जो ई की पावर क्यू है इसको हम कुछ मान लेते हैं, लेट ई की power q is equal to मैंने आर मान लिया। तो इसमें हमारे पास क्या थ्योरम होगी इसमें बात करेंगे तो जब हमारे पास ये आ जाएगा तो ये हमारे पास आर आ गया तो आर इज इक्वल हो जाएगा। इसको ये मानेंगे तो ये हमारे पास यहाँ पे बराबर आर हो जाएगा और जब इस पे थ्योरम लगाएंगे तो एक्स हमारे पास होगा del r by del x plus y del r by del y plus z del r by del z. इसमें यहाँ पे हम देखेंगे तो ऊपर की डिग्री माइनस नीचे की डिग्री, तो ऊपर टू डिग्री आ रहा है नीचे भी टू डिग्री आ रहा है, इंटू हमारे पास यहाँ पे क्या आ जाएगा सुन आर आ जाएगा। इसमें आर की वैल्यू हम ई की पावर क्यू रख देते हैं तो यार ये आएगा हमारे पास एक्स, ये आएगा डेल ई की power q upon del x plus y del by del y of e की power q plus z del by del z of e की power q is equal to हमारे पास ये जीरो आ जाएगा। इसमें ई की पावर क्यू का डेरिवेटिव अगर हम करेंगे तो यार यहाँ से हमारे पास ई की पावर क्यू ही आ जाएगा। तो इस कंसेप्ट को मैं यहाँ सॉल्व करता हूँ तो ये आएगा एक्स हमारे पास ये आ जाएगा Del q by del x plus y del q by del y plus z del q by del z. सुनिए ई की पावर क्यू बाहर, देखो ई की पावर क्यू का होगा एक्स के रेस्पेक्ट में, तो ई की पावर क्यू और क्यू का होगा del q by del x, तो ई की पावर क्यू ई की पावर क्यू बाहर की तरफ कॉमन आएगा और सुन इसको जीरो पे ले जाएंगे तो यार ये हमारे पास पूरा का पूरा जीरो हो जाएगा। अब सुनो हमारे पास यहाँ पे दो रिजल्ट आ रहे हैं, एक रिजल्ट हमारे पास ये आ रहा है, इसमें एक रिजल्ट हमारे पास ये आ रहा है। जब इन दोनों को जोड़ेंगे हम लोग, है ना, इसमें हमने मान लिया, अब इनको मैं इसको रिजल्ट वन ले लेता हूँ, इसमें इसको मैं रिजल्ट टू ले लेता हूँ। सुनिए आएगा हमारे पास x del p by del x plus y del p by del y plus z del p by del z plus, इसमें इसको लिखेंगे तो x del q by del x plus y del q by del y plus z del q by del z is equal to, बेटा इसको जोड़ेंगे तो हम जानते हैं इसका राइट वाला जो है ना वो हमारे पास सिक्स पी है और ये हमारे पास जीरो है, तो बेटा ये आ जाएगा सिक्स पी प्लस जीरो हो जाएगा, राइट। इसे हम जोड़ेंगे तो यहाँ पे अगर आप देखें तो यार ये टर्म को हम ऐड करते हैं तो सुनिए यहाँ पे ये वाले टर्म को हम जोड़ेंगे तो ये देखेंगे x del by del x, बेटा ये हमारे पास p प्लस क्यू हो जाएगा। इसी टाइप से y del by del y, सुनिए हमारे पास p प्लस क्यू हो जाएगा। इसी टाइप से z del z, सुनिए आएगा हमारे पास z del by del z of p plus q हो जाएगा इज इक्वल टू सिक्स। और p की वैल्यू हमने क्या अज्यूम की थी, सुन p की वैल्यू ये अज्यूम की थी, तो इसको मैं लिख ही लेता हूँ। तो सुनिए आएगा x cube plus y cube plus z cube divided by ये आएगा हमारे पास x power three plus y power three plus z power three होगा। सुन जो p प्लस क्यू इसकी जगह मैं यू रख लेता हूँ तो x del u by del x है ना plus y del u by del y plus z del u by del z is equal to six, ये आएगा x cube plus y cube plus z cube upon x cube plus y cube plus z cube. इसमें ये हमारे पास यहाँ पे क्या जाएगा, इसका आंसर आ जाएगा। और इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे प्रूव कर सकते हैं। इसमें एक क्वेश्चन आपके लिए कमेंट बॉक्स के लिए, इसको जरूर सॉल्व करिएगा। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में आपको कितना टाइम लगा वो भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। बाकी अगर आप C S I R NET I I T JAM C T P G का कोर्स हमारा ज्वाइन करना चाह रहे हैं तो हमारा जो Mathscare App है वो Android एंड IOS पे अवेलेबल है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ पे हमारे क्लासेस की अपडेट्स मिलती रहती है। कैसे Mathscare App पे सब्सक्रिप्शन लेना, इसका वीडियो आप यहाँ पे जाके देख सकते हैं। एंड सुन हमारा जो पुराना differential calculus का पूरा का पूरा प्लेलिस्ट है वो आपको यहाँ जाके मिल जाएगा। यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यहाँ पे जाके ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, बाय बाय।